ओके बेटा, this is page number 31. Let's start the explanation. अब लास्ट पेज पे बेटा हमने क्या देखा था कि जब उन्होंने अपनी स्पीच दी थी तो उसकी बहुत तारीफ़ हुई थी और जब स्पीच कंप्लीट हो गई थी तो उसमें डिस्कशन स्टार्ट हुआ था। ठीक है, फिर हम क्या कह रहे थे कि कालिदास जो महान कवि थे वो खड़े हुए, सिट एंड सेड, वो अपनी सीट से खड़े हुए और उन्होंने कहा I do not fully agree with the views of honourable speaker. वो कहने लगे जो हमारे ऑनरेबल यानी सम्माननीय स्पीकर यानी जो बोल रहे थे, जो चिंतन करके थे ना, जो बहुत ज्ञानी पुरुष आए थे जिन्होंने ये कहा था कि जो नॉलेज है वो ही अकेले क्या है, बहुत महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, तो उनके इस स्पीच पर कालिदास ने बोला कि मैं इनके जो इनका व्यू है यानी जो इनकी बात है, जो उन्होंने बोला है, जो इनका मानना है, उससे मैं फुल्ली एग्री नहीं हूँ, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। King Bhoj and other scholars were very much surprised at the comments of Kalidas. जो राजा भोज थे और जो उनके दूसरे स्कॉलर्स थे, दूसरे ज्ञानी थे, उन वो लोग ये जैसे ही उन्होंने सुना, इसको सुन करके बहुत सरप्राइज हो गए। ठीक है, जो इन्होंने कालिदास ने कमेंट किया था। Poet Kalidas had made a unique place for himself in the field of knowledge. जो पोएट कालिदास थे उन्होंने अपना एक बहुत ही यूनिक, बहुत ही अच्छा स्थान बनाया हुआ था अपना फील्ड के, नॉलेज के फील्ड में, यानी जो ज्ञान का फील्ड था उन्हें बहुत नॉलेज थी, बहुत तरह तरह की नॉलेज थी, उसमें उन्होंने अपना एक बहुत अच्छा नाम बना रखा था। Everyone wondered why Kalidas did not agree that knowledge is supreme. अब क्योंकि उनका एक नॉलेज के फील्ड में अलग ही नाम था, उन्होंने अपना बहुत नाम कमा रखा था, तो जब उन्होंने इस बात पे कि नॉलेज अकेले ही क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है, इस बात पे जब उन्होंने ऑब्जेक्शन किया तो सभी लोग बहुत सरप्राइज़ हो गए थे कि ऐसे कैसे हो सकता है। मतलब सभी बहुत सोचने लग गए कि कालिदास मतलब नॉलेज के इस बेसिस पे अग्री नहीं कर रहे हैं कि वो नॉलेज ही अकेले बहुत महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, King Bhoj asked Kalidas to prove why knowledge is not supreme. तो सब वैसे भी बहुत आश्चर्य में थे, बहुत सरप्राइज्ड हो चुके थे, तो किंग भोज ने उनसे पूछा कालिदास से कि ठीक है, प्रूव करिए कि नॉलेज अकेले ही सुप्रीम क्यों नहीं है, महत्वपूर्ण क्यों नहीं है। ठीक है, महत्व उसका इतना क्यों नहीं है अकेले ही। Kalidas stood up and put forth his view very calmly. Kalidas खड़े हुए और उन्होंने जो अपना व्यू था इस बारे में उसको बहुत ही शांतिपूर्वक यानी बहुत ही शांति से उसका, उसका अपना व्यू जो नॉलेज का था वो रखा। He said knowledge is alone not supreme. जो नॉलेज है वो अकेले ही महत्वपूर्ण नहीं है। If one can not put his knowledge into action. क्यों नहीं है बेटा, वो इसका रीज़न बताते हैं कि अगर कोई व्यक्ति अपनी नॉलेज को एक्शन में नहीं कन्वर्ट कर सकता, यानी उसकी नॉलेज तो है लेकिन उस नॉलेज को वो यूज़ नहीं कर पा रहा है, there is no value of such knowledge for the society. तो ऐसी नॉलेज का कोई वैल्यू नहीं है हमारी सोसाइटी में। फॉर एग्जांपल अगर मैं हूँ, ठीक है, मेरे मेरे पास बहुत नॉलेज है, बहुत अच्छा से मुझे सब कुछ मालूम है, लेकिन जब मैं उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रही हूँ, मैं किसी को पढ़ा नहीं पा रही हूँ, मैं किसी को कन्विंस नहीं कर पा रही हूँ, समझा नहीं पा रही हूँ, तो what's the benefit of my knowledge? क्या बेनिफिट है मेरी नॉलेज का? नहीं है ना। तो जब तक हम अपनी नॉलेज को अपने एक्शंस के थ्रू नहीं एक्सप्रेस करते, जब तक अपनी नॉलेज को अपने एक्शन में नहीं लाते, तब तक वो नॉलेज हमारी बेकार होती है। तो यही चीज़ यहाँ पर कालिदास बोल रहे थे। Okay, this can be better explain with the help of an example. फिर वो कहते हैं ठीक है, इसको हम एक एग्जाम्पल, अच्छे एग्जाम्पल के द्वारा इसको हम प्रूव कर सकते हैं, बता सकते हैं कि कैसे। I have the knowledge that the early morning walk is good for my health. क्या कह रहे हैं, मेरे पास ये नॉलेज है कि ये ज्ञान है कि जब सुबह उठ करके हम लोग टहलते हैं तो वो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। But if I do not get up early, लेकिन अगर मैं सुबह जल्दी नहीं उठता हूँ, and do not go for a walk, और वॉक के लिए नहीं जाता हूँ, what is the use of my knowledge of morning walk. तो मेरी नॉलेज का कि मॉर्निंग में वॉक करना बहुत अच्छा है, इसका क्या फ़ायदा है। समझ आई बेटा? उन्होंने ये कहा था ना कि नॉलेज अकेले ही महत्वपूर्ण नहीं होती है, नॉलेज ही सिर्फ होने से कुछ नहीं होगा। जब हम नॉलेज का प्रॉपर इस्तेमाल करेंगे, उसका यूज़ करेंगे, उसको अपने एक्शंस में लाएंगे, तब उसका कोई फ़ायदा है। और उन्होंने अपने एग्जाम्पल से कैसे प्रूव किया, उन्होंने कहा कि जैसे हमें मालूम होता है कि सुबह टहलना बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए, मुझे इस चीज़ की तो नॉलेज है कि सुबह टहलना बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर मैं उसको इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, रोज़ जल्दी सुबह उठ ही नहीं रहा हूँ, तो फ़ायदा क्या है मेरी नॉलेज का। इज़ दिस क्लियर बेटा? Okay, we'll see page number 32 in our next video. Thank you.